आज हमें अमबर्नात और बदलापूर के बीच में चिकलोली लोकेशन में मेंद रोड देख लीजे यह अपना हाइवे रोड है अमबर्नात बदलापूर से लेके सिलफ आटा तक यही रोड जाता है और सामने देख लीजे कारमेल कॉन्वेंट हाइस्कूल है आपको अपने सामने ही मिलेगा और यहां से चिकलोली स्टेशन हाडली दो से तीन मिनिट वॉकिंग डिस्टेंस पर है और बदलापूर सेशन सिर्फ और सिर्फ दो किलोमेटर के डिस्टेंस पर आता है और एकदम यह रोड देख लीजे और रोड के सामने अपना यह प्रोजेक्ट है बिल्डिंग का यह complex होने वाला है सेम ऐसा यह बनेगा और पूरा इट का बांधका में यहाँ पर ब्लॉक्स यूज नहीं किया गया है इट का बांधका में तो एकदम लगजरी है वाटर फैसिलेटी आपको 24 अवर्स इसमें मिल जाएगा तो हम आया अभी फ्लोर पे एक फ्लोर पे आपको आठ फ्लाट देखने के लिए मिलते तीन लिव्ट और दो स्टेरकेस और मैं अभी आपको दिखा रहा हूँ टू भी एच के फ्लाट यह जो फ्लाट का एरिया है 1075 स के लगजरी फ्लाट टैरेस देख लीजे यह फ्लोर का फ्लाट है शॉप के वज़े से इतना बड़ा टैरेस मिला है यह भी फ्लाट अवेलेबल है इसका प्राइस थोड़ असा बढ़ जाएगा आपको नॉर्मल जो फ्लाट मिलेंगे उसमें पाच फूट का आपको टैरेस मिल जाएगा लीविंग रूम के साथ लीविंग रूम देख लीजे कितना स्पेशियस है यहाप पर आपका प्रॉपर डाइनिंग का स्पेस आजाएगा इसके बाद देख लेते कीचिन कीचिन में आपको दो प्लाटफॉर्म मिलते है रेफ्रेजिटर के लिए प्रॉपर एकदम जगा दी गई है प्रॉपर बिल्डर रहें कीचन में भी आपको एक बड़िया सी बालकनी मिलती है चार फूट की जहां पर आराम से वाशिंग मशीन का कनेक्शन आपको मिल जाएगा और यह सामने ही देख लीजे आपके घर में से आपको रोड का व्यू मिल कीचन आ रहा है जो की वॉकिंग डिस्टेंस पे होगा आपने घर से कीचन देख लीजे कीचन के बाद अपना कॉमन ट्यूलेट वॉश्रूम यहाप बाहर जो स्पेस है यह पे वाश बिसिंग आजाएगा आपका कॉमन ट्यूलेट वॉश्रूम में आपको वैस्टन लगजरी फिटिंग्स, फुल टाइलिंग्स के साथ आपको मिल जाएगा, common washroom भी, उपर आपको water tank के लिए storage मिल जाएगा, यह आपका common bedroom देख लीजे, यह भी काफी spacious है, इसमें बालकरी नहीं मिलती है आपको common bedroom में, पर ventilation के लिए काफी बड़ी सी window मिलती है common bedroom में आपको, फ इसके बाद है अपना यह bedroom, master bedroom, personally मेरा फेवरेट है काफी spacious है, master bedroom देख लीजे कितना बड़ा है, इसमें भी आपको एक gallery मिलती है, चार फूट की balcony, जो की काफी बड़िया है, आराम से आप चेर वेर डालके bed सकते हो, रात के time enjoy कर सकते हो, morning का, sunrise enjoy कर सकते हो, यह तो खेर अप अब आप उपर जाते हो, floor rise एकदम उपर उपर जाते हो, तभी आपको कुछ अच्छे से view देखने के लिए मिलते है, चारो साइड से building को अच्छे से ventilation है, तो views आपको बहुत अच्छे-च्छे views मिलेंगे यहाँ से, और living room देख लीजे कितना spacious है, तो screen पे आपको मेरा number आ है, contact कीजे, कोई भी doubts हो तो, इसी के साथ आज की वीडियो खतम करते हैं, thank you, bye bye